Good morning everyone, sixth class. कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. Today is ninth of September और डे है थर्सडे। तो हम लोग जो वो एक नया चैप्टर स्टार्ट किया है हमने फ्रैक्शन। तो फ्रैक्शन का जो वो फर्स्ट एक्सरसाइज 7.1, अ, में से जो वो हमने फर्स्ट टू सिक्स्थ क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था, उसमें हमने जो वो फ्रैक्शन देखा, फ्रैक्शन क्या होता है, कैसे जो वो, अ, शेडेड पार्ट करना है, फ्रैक्शन जो वो हमें क्या बताता है, सब कुछ हमने बहुत कुछ जो वो इसमें डिस्कस किया। तो आज हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 से। क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9 और 10, 11 तक कंप्लीट करेंगे और इसी के साथ हमारी जो एक्सरसाइज है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट क्वेश्चन है 11। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए। Yes, question number 6, sorry question number 6 कर लिया था। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए। क्वेश्चन नंबर 7 में देखिए क्या लिखा है, कंचन डाइज ड्रेसेस। ठीक है, कंचन ने जो वो ड्रेसेस को डाई किया, तो she had to dye 30 dresses. ठीक है, उसने जो वो 30 ड्रेसेस को डाई करना है। She has so far finished 20 dresses, what fraction of dresses she has she finished. तो वो रहा है कि उसने जो वो 30 में से जो वो कितनी ड्रेसेस को डाई किया, 20 ड्रेसेस को। ये पूछ रहा है कि 30 में से 20 को किया तो फ्रैक्शन क्या होगा। तो इसका मतलब है आपको पता है कि 30 में से 20, जैसे हम बोलते थे कि जैसे मेरे पास जो वो यहाँ पे एक बॉक्स है, तो बॉक्स में से मैंने जो वो 4 इक्वल पार्ट किए, इक्वल पार्ट का होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने जो वो, अ, एक पार्ट जो वो सेड कर दिया, तो one upon three, one upon four लिखूंगा, तो इसका मतलब 4 में से एक पार्ट सेड किया, तो वन अपॉन फोर लिखा, 4 में से 1। यहाँ पे बोल रहा है कि 30 में से 20, तो 30 नीचे और 20 ऊपर, 20 अपॉन 30, 0 से 0 कैंसिल हो जाएगी, 2 बचा और 3 बचा, 2 अपॉन 3 बचेगा, सिंपल है। ठीक है, तो वैसे ही लिखना था आपने, total number of dresses 30 है, वर्क फिनिश्ड, वर्क जो वो फिनिश्ड कहाँ तक हुआ, 20 तक उसने जो वो कर लिया। तो फ्रैक्शन ऑफ फिनिश्ड वर्क, तो उसका फ्रैक्शन निकाला जो भी फिनिश्ड हो चुका है वर्क, तो क्या लिखा, 30 में से 20 हो चुका है, तो 30 नीचे 20 ऊपर, सिंपल है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर प्रॉपर फ्रैक्शन में लिख लिया इसको 2/3, सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, write the natural number, write the natural number. देखिए नेचुरल नंबर क्या होते हैं, नेचुरल नंबर 1 से स्टार्ट होते हैं, 1 2 3 4, और या नेचुरल नंबर को काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, तो काउंटिंग तो 1 से स्टार्ट होती है। ठीक है, अ, 0 से स्टार्ट हो तो वो होल नंबर हो जाते हैं। यहाँ पे बोला है natural number from 2 to 12, what fraction of them are prime number. ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसके, इसमें आपको प्राइम नंबर के बारे में भी, में भी पता होना चाहिए। तो प्राइम नंबर क्या होते हैं, प्राइम नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिसके सिर्फ दो ही फैक्टर होते हैं। वो आप फैक्टर और मल्टीपल के बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है, पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं, और अभी भी आप फैक्टर और मल्टीपल के बारे में देख चुके हैं कि फैक्टर और मल्टीपल जो वो क्या होते हैं। अब मैं प्राइम नंबर के बारे में आपको थोड़ा सा बताऊं, जैसे प्राइम नंबर क्या होते हैं, जिनके दो ही फैक्टर होते हैं। प्राइम नंबर 2 से स्टार्ट होते हैं, 2 हमारे पास एक सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है और only one even prime number है। याद रखिए एक ही हमारे पास प्राइम नंबर है जो कि 2 है। 2 के बाद 3 आता है, फिर 5 आ जाता है, फिर 7, फिर 11, फिर 13, ऐसे चलते जाएंगे।
जीरो और हंड्रेड के बीच में, या मैं बोलूँ वन और हंड्रेड के बीच में, या बोलूँ टू से लेकर के हंड्रेड से, टू से लेकर और हंड्रेड के बीच में, हंड्रेड से पीछे पीछे कितने प्राइम नंबर है, तो आपका आंसर होना चाहिए ट्वेंटी फाइव। ठीक है, याद रखिए ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर है जीरो और हंड्रेड के बीच में। तो टू से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, टू से स्टार्ट हो रहा है, तो इसने बोला कि टू से ट्वेल्व तक लिखिए आप। ठीक है, टू से ट्वेल्व तक किसने क्या बोला, नेचुरल नंबर लिखिए। तो टू से ट्वेल्व तक मैं लिख लेता हूँ, टू आ गया, थ्री आ गया, फोर आ गया, फाइव सिक्स सेवन एट आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, फिर टेन आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, कितने हो गए, one two three, one two three four five six seven eight nine ten eleven हो जाएंगे। ठीक है, इलेवन हो जाएंगे। तो यहाँ पे इसने और क्या बोला कि प्राइम नंबर का फ्रैक्शन कितना है। अब देखिए प्राइम नंबर कौन कौन से है वो पहचानेंगे अब। और प्राइम नंबर देखिए टू एक प्राइम नंबर है हमारे पास, टू जो वो एक प्राइम नंबर है, तो इसको मैंने सर्कल कर लिया। थ्री भी मेरे पास प्राइम नंबर है, फोर नहीं है क्योंकि फोर के जो वो फैक्टर बहुत सारे हो गए, टू भी इसका फैक्टर है। देखिए फैक्टर वन तो सबका फैक्टर होता ही है, लेकिन और किसी के टेबल में नहीं आना चाहिए वो। जैसे थ्री जो वो थ्री के टेबल में आता है, टू जो वो टू के टेबल में आता है, वन तो आएगा ही, वन तो हमेशा आएगा। जैसे फाइव है, फाइव के टेबल में ही आता है फाइव, ठीक है, और किसी के टेबल में नहीं आता है, तो इसलिए प्राइम नंबर है। फोर है, टू के टेबल में आता है, इसलिए प्राइम नंबर नहीं है, ऐसे समझो। ठीक है, सिक्स जो है वो टू और थ्री के आता है, ये भी नहीं होगा। ये देखिए जो जिसके जो वो दो से ज़्यादा फैक्टर हो जाए वो जो वो कंपोजिट नंबर होते हैं। तो यहाँ पे सेवन होगा, सेवन के बाद जो वो इलेवन होगा। तो कितने प्राइम फैक्टर हो गए यहाँ पे, देखिए टोटल थे इलेवन, इलेवन में से प्राइम नंबर कितने हैं, one two three four five. Eleven में से फाइव जो वो यहाँ पे हमारे पास प्राइम नंबर है। इलेवन में से फाइव को क्या लिखा जाएगा, इलेवन नीचे फाइव ऊपर, five upon eleven, five eleventh जो वो इसका आंसर आ जाएगा। I hope आप समझ गए हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है कि natural number from two to twelve, तो लिख लिए सारे। Prime number from two to twelve तो कितने हैं, फाइव है जो भी है, ठीक है, two three five seven eleven, तो फाइव अपॉन इलेवन इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, write the natural number from one hundred two to one hundred thirteen, what fraction of them are prime number. ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अब बिल्कुल सेम क्वेश्चन है पिछले वाले की तरह, ठीक है, बिल्कुल सेम है, लेकिन आपको जो वो यहाँ पे हंड्रेड से आगे जाना पड़ेगा, आपको पता होना चाहिए हंड्रेड के बाद वाले जो प्राइम नंबर है वो कौन कौन से हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो नेचुरल नंबर लिख लें, इसने जितना बोला है वन हंड्रेड टू से वन हंड्रेड थर्टीन तक जो भी है वो लिख लिए। तो उनको मैं काउंट कर रहा हूँ, वन टू थ्री फोर, ठीक है, five six seven eight nine ten eleven twelve है। तो ट्वेल्व जो वो मुझे पता है कि ट्वेल्व तो नीचे डिनोमिनेटर में आएगा ही, क्योंकि हमने फ्रैक्शन में ही लिखना है, ट्वेल्व तो नीचे आएगा ही, इतना फिक्स है, तो मैंने ट्वेल्व पहले लिख लिया। ठीक है, अब इसने क्या बोला था, इसने बोला कि वन हंड्रेड टू और वन हंड्रेड थर्टीन के बीच में प्राइम नंबर कौन कौन से है उनका फ्रैक्शन लिखना है। तो ट्वेल्व में से देखते हैं कितने प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर देखिए, एक तो वन हंड्रेड टू तो नहीं है क्योंकि वो टू से जाता है, तो वन हंड्रेड थ्री है जो कि वन हंड्रेड थ्री से ही जाएगा। ठीक है, इसके सिर्फ दो ही फैक्टर हैं, एक वन एंड एक वो खुद, जैसे वन हंड्रेड थ्री खुद, ठीक है, वन हंड्रेड फोर नहीं आएगा, वन हंड्रेड फाइव भी जो वो किसके थ्री के टेबल में आ जाता है, one hundred five, one hundred six भी नहीं आएगा, ये भी टू के टेबल में आता है, वन हंड्रेड सेवन जो वो यहाँ पे आ जाएगा, तो वन हंड्रेड सेवन जो वो और किसी के टेबल में नहीं आता है, वन हंड्रेड एट आता है टू के टेबल में, वन हंड्रेड नाइन भी किसी के टेबल में नहीं आता है, तो वन हंड्रेड नाइन को भी मैंने राउंड कर दिया यहाँ पे, ठीक है। वन हंड्रेड टेन आता है, जीरो तो आती है, जीरो तो टेन के टेबल में भी आता है, फाइव के टेबल में भी आता है। वन हंड्रेड इलेवन है जो कि आएगा किसी न किसी टेबल में, ठीक है, थ्री के टेबल में भी आएगा, आ, तो यहाँ पे वन हंड्रेड इलेवन तो नहीं होगा, ट्वेल्व तो नहीं होगा क्योंकि लास्ट में टू है तो टू से तो जाएगा ही, तो वन हंड्रेड थर्टीन है जो कि किसी और के टेबल में नहीं आएगा, तो इसका मतलब कितने प्राइम नंबर हो गए हमारे ट्वेल्व में से, तो फोर हो गए, वन टू थ्री फोर, तो ट्वेल्व में से फोर का मतलब है फोर अपॉन ट्वेल्व, सिंपल है, फोर अपॉन ट्वेल्व। इसको जब आगे काट कर काट सकते हो आप, जैसे फोर के टेबल में ट्वेल्व आता है तो फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन अपॉन थ्री जो वो इसका सही आंसर हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था। देखते हैं question number next ten, what fraction of these colours, sorry circle, colours नहीं सर्कल लिखा है, what fraction of these circles have x in them, ठीक है, ये भी काफी, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पूछ लिया इसने। इसने बोला कि कितने सर्कल में जो वो सॉरी कितने सर्कल में जो वो एक्स बना है, ठीक है, तो यहाँ पे टोटल सर्कल देखिए कितने एट है, तो एट में से फोर में बना है नीचे वाले, तो फोर अपॉन एट हो जाएगा। या आप बोल सकते हो कि एट में से जो वो आधे आपके पास जो वो एक्स लिखा है आधे सर्कल के बीच में, आधे का मतलब हाफ होता है, तो फोर को एट से काट दो, फोर वन जा फोर, फोर टू जा जो वो एट हो जाएगा, वन अपॉन टू इसका आंसर हो जाएगा। सिंपल था ये तो, ठीक है। Total number of circle eight है, total number of circle having x, x किसमें है, फोर में है, तो एंस फ्रैक्शन फोर अपॉन एट हो जाएगा। या आप देख सकते हैं कि एट में से फोर का मतलब है हाफ, हाफ जो वो यहाँ पे आ, मतलब कि एक्स है उसमें, तो फोर को जो है ऐसे काट सकते हैं, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, वन अपॉन टू यहाँ पे आगे आप लिख लें, यहाँ पे नहीं लिखा है। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, यस, इसमें लिखा है कि क्रिस्टीन रिसीव, हाँ ये जो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखिए कैसे। आ, इसने बोला कि क्रिस्टाइन है कोई, ठीक है, क्रिस्टाइन जो भी है नाम है, ठीक है, रिसीव्ड अ सीडी प्लेयर, उसको जो वो सीडी प्लेयर मिला फॉर हर बर्थडे, मतलब कि गिफ्ट जो वो किसी ने दी सीडी प्लेयर दे दिया। अब तो सीडी प्लेयर जो वो बहुत कम हो गए हैं, अब तो नहीं होते ज़्यादातर, ठीक है। आगे जो वो आगे लिखा है सी बॉट थ्री सीडीज, अब सीडी प्लेयर ले लिया तो उसने जो वो सीडी भी चाहिए उसमें डालने के लिए, तो सीडीज ले ली उसने, ठीक है, सीडी लिए कितने, थ्री ले ली उसने सीडी, ठीक है, उसमें डालने के लिए। And received five other as gift, और उसको जो वो सीडी भी मिली, ठीक है, वो गिफ्ट के तौर पर मिली, और उसने खरीदी, वो खुद खरीदी थ्री और फाइव जो वो आ, उसको गिफ्ट मिली, ठीक है, सीडी, मतलब कि टोटल सीडी कितनी होगी उसके पास, फाइव और थ्री हो गया एट, एट सीडी जो वो उसके पास हो गई। इसने पूछा आगे what fraction of her total CDs did she buy and, अच्छा यहाँ पे सी लिखा है, तो मैंने सोचा ही है तो सी है यहाँ पे लड़की है, ठीक है, लड़की है तो लड़की के बर्थडे पर जो वो ये मिल रहा है सब कुछ, ठीक है, लड़की है। She buy and what fraction did she receive as gift. तो वो रहा है कि कितने आ, मतलब कि फ्रैक्शन में पूछ रहा है कि कितना पार्ट जो वो उसने खुद सीडी का कितना पार्ट जो वो उसने खुद खुद खरीदा और कितना जो वो उसको गिफ्ट में मिला। देखिए खुद टोटल सीडी कितनी है उसके पास एट है, सीडी का पूछ रहा है तो यहाँ पे आप समझिए इसको टोटल सीडी जो वो एट है। अब कितनी उसने खुद खरीदी थ्री, तो एट में से थ्री जो वो उसने खुद खरीदी तो थ्री अपॉन एट हो जाएगा। अब फाइव जो वो यहाँ पे जो वो उसको रिसीव हुई मतलब कि गिफ्ट मिली, तो एट में से फाइव जो वो गिफ्ट मिली तो एट में से फाइव, फाइव अपॉन एट हो जाएगा। सिंपल है, इतना सा इसने पूछा था क्वेश्चन। देखिए आपको लिखना बहुत पड़ेगा इसमें, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन देखिए total number of CD three plus five जैसे मैंने आपको बताया। नंबर ऑफ सीडी परचेज, कितनी सीडी परचेज की उसने three, fraction of CD purchase three upon eight हो जाएगा क्योंकि टोटल जो वो एट है। फ्रैक्शन ऑफ सीडी रिसीव कितनी मिली थी उसको फाइव मिली थी, फाइव अपॉन एट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल था। और इसी के साथ हमारी जो एक्सरसाइज है 7.1 वो यहाँ पे कंप्लीट होती है, C O M P L E T E D completed, ठीक है। ओके, आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you and have a nice day.